हाई दोस्तो मैं सतेंद कुमार सिर्वेरियर चैनल में आप सबका सागत करता हूं दोस्तो आज यहां लेक्षन नंबर सेवन है लेशन नंबर दो फाउंडेशन हमारा चल रहा है तो इसके पहले हमने कुछ टॉपिक पढ़ चुके हैं आज जो टॉपिक पढ़ेंगे उसका ट आज हम एक कि वत बारे में उनकी कलमने प्रकार बता है आज उनका विश्तार पड़ेंगे सबसे पहले खास्केदार यह फैला निए इस प्रड़ान स्पूरेट फाउंडेशन है उसके बारे में पढ़ेंगे यह क्या होता फिर है उसी Spread Foundation के अंतरगत उसका खसके दान निव का अभिकल पने, Design of Spread Foundation, Spread Foundation का हम Design पढ़ेंगे, Design के अंतरगत क्या क्या पढ़ेंगे, Design के अंतरगत, New की चौड़ाई width of Foundation पढ़ेंगे, किसकी Spread Foundation की और New की गहराई depth of Foundation पढ़ेंगे, और तीसरा पढ़ेंगे, Concrete Black की मोटाई Thign तो ये दो हमारा टपीक है पहला टापीक है खसके दाव जया फ़ैलार इस्प्रेट ऐसं और दूसरा पढ़ेंगे खसके दाव निवचा अभीकल्पना डिजैन आप इस्परेट फाउंडेशन और इस्परेट फाउंडेशन के अंतरकत पढ़ेंगे निवचा आयट आफ प्रकार में सबसे पहला है खसकेदार जया पहला नियु इस प्रेट फाउंडेशन क्या होता है इसके बारे में जानते हैं दोस्तों आज हमारा ये लेक्चर का सबसे पहला टॉपिक है विभीन प्रकार की उठली नियु डिफरेंट टाइफ आप स्टैलो फाउंडेशन कल के लिक्चर में हमने टाइफ ऑफ फाउंडेशन के प्रकार बारे में इस्टडी किया था तो उसमें फाउंडेशन हमारा दो प्रकार का होता है स्टैलो फाउंडेशन और डी फाउंडेशन कल के लिक्चर में हमने स्टैलो फाउंडेशन कितने प्रकार की होती है और नाम के ब भाय वहर ऑनुल तो सब में 이후 जआए मुश्टार पुर्वक जानते हैं तो सब से पहले जानते हैं घाे ख्रत्राणी और फैला स्ब्रकिश्पन पर्यानों का यहां प्रया स्ब्सक्राइबी लुक्ति इस देह 깊ना इस लिए इस फांडेशन को खसकेदार या पहला नूँ कहते हैं जहां दो प्रकार की होता है दीवार की खसकेदार नूँ और प्रास्तम नूँ दो प्रकार को होती है। Sprint Foundation दो प्रकारिक होते हैं, पहले हो निवारवण फारीर चेस्ति से यह दूसरों फारीर चुटरी कहने इसलिए प्रसथा चेस्ति दिवार की खसके दान्यों के बारे में ही इस्टडी करेंगे क्योंकि प्रस्तम कभी परिच्छा और जाम के दिरिष्टी से नहीं मातपूर है तो सबसे पहले जानते हैं दिवार की खसके दान्यों क्यों होते हैं उसकी जो गहराई होती है, चौणाई के बराबर या कम लिया जाता है, फिर है नियू की तली में 20-30 cm की मोटाई में एक अनपाते दो अनपाते 6 चूना कंक्रीट या एक अनपाते 6 अनपाते 12 की सिमिन कंक्रीट पर डालता है, खुटाई कर समतर तयार कर लेती हैं, क्या करते ह हैं, सबसे पहले हम जो इस फावनेशन होती है, उसकी गहराई ही चौणाई के बराबर या कम लेते हैं, फिर दूसरे इस टिप में क्या करते हैं, नियू की तली में 20-30 cm मोटाई में एक अनपाते 2 अनपाते 6 चूना कंक्रीट या फिर एक अनपाते 6 अनपाते 12 सिमिन कंक्र या फिर एक अनपाते 6 चूना कंक्रीट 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 या फिर एक अनपाते 6 चू पाते 12 सिमिट कंक्रेट पारण डालकर उस परत की मुटाई 20-30 cm होती है समतल करके कटाई करके तयार कर लिया जाता है पिर है कंक्रेट के आधार के उपर जो हमने बेज बनाया किसका बनाया है सिमेट का या फिर चून का बनाया उसके उपर 10-15 cm खसका दोनों किनारे देते हुए निव के दिवार उठा लेते हैं जो पूरा हमारा बनाया हुआ है बेज बनाया है उसको 10-15 cm खसका किनारे देते हुए नहीं दोनों तरफ से छोड़ते हुए 10-15 cm इसके बाद हीट की चिनाई दोनों तरह 5-5 cm एवं पत्थर की चिनाई में 10-10 cm के खसके देते हुए निव के जैमें तल लाते हैं तो इस परकार हमारा इस्प्रेट फाउंडेशन के अंतरगा दिवार की खसके दान्यू के बारे में जाना उमिद करते हैं आपको दिवार की खसके दान्यू क्या होते हैं इसके बारे में सौन में आ गया होगा दोस्तो हम इस लेप्चर का आप दूसरा टापिक जानेंगे खसके दान निव का अभी कलपन डिजाइन आप होटिंग फाउंडेशन तो डिजाइन आप होटिंग फाउंडेशन के अंतरगत सबसे पहले जानेंगे निव की चौड़ाई विर्थ आप फाउंडेशन क्या होता है तो दिवार की तली पर डाले गए कंक्रीड की चौड़ाई जिसमें सभी खसके सम्लिक रहते हैं निव की चौड़ाई मानी जाती है निव की चौड़ाई किसे कहते हैं जिसमें सभी खसके सम्लिक रहते हैं निव की चौड़ाई मानी जाती है यानि नसूतर से निवधारित किया जाता है तो इसमें हम डिजाइन में तीन चीजे जानेंगे पहले विर्थ जानेंगे फिर डप जानेंगे फिर कंक्रेट बलाग के बारे में जानेंगे तो हमारा पहला है चौड़ाई तो चौड़ाई क के चोडाई क्या होते हैं इसके बाहरे में हमने जान ज्लीए कि चोडाई क्या थे अब चोडाई का फार्मुलchine भी वरह डाब्लु कौन वाला कापयलव्र डाब्लु अपान पी होता है यहां भी वरह दीवार की निव में चोड़ाई, B क्या है दिवार में निव की चोड़ाई और W, capital W है दिवार की प्रती मीटर लंबाई पर पढ़ने वाला भार, केजी प्रती मीटर में, और P है मिर्दा की सुरचित भावधारां चमता, केजी प्रती मीटर स्वेर में, तो हम सेब से पहले डिजाइन आप हो क्या होता है इसके बारे में जाना, फिर हमने फार्मूला जाना, B बरबर W, capital W upon P होता है, तो B होता है दिवार की निव में चोड़ाई, और W होता है दिवार के प्रती मीटर लंबाई पर पढ़ने वाला भार, केजी प्रती मीटर में, और P होता है मिर्दा की सुरचित भार अब हम दूसरा जानेंगे निव की गहराई, डबता फाउंडेशन के बारे में, दूसरा है मारा निव की गहराई, डबता फाउंडेशन, निव की गहराई, वह गहराई होती है जो जमीन कल से कंक्रीट बलाग के निचले सता तक होती है, जमीन कल से कंक्रीट बलाग के कानने के लिए रैकिंग सूत्र का परयोग किया जाता है नियू की गहराई को capital D से प्रदसित करते हैं P परबरे P upon gamma P upon gamma कोश्टग में 1 minus sign 1 minus sign phi upon 1 plus sign phi का whole square होता है तो नियू की गहराई का जो फार्मूला होता है P upon gamma कोश्टग में 1 minus sign phi upon 1 plus sign phi का whole square होता है अब जानते हैं कि ये क्या होता है तो D क्या होता है नियू की गहराई मीटर में और P होता है मिर्दा की सुरच्छी धारंग छमता 10 प्रती मीटर स्क्वेर या फिर kg प्रती मेटर स्क्वेर में होता है और gamma होता है मिर्दा का घरांट 10 मेटर प्रती क्यूब में होता है या फिर kg प्रती मेटर क्यूब में होता है और 5 होता है मिर्दा का विश्राम कोड होता है तो खसकेदार नियू का अभी कलपन याने डीजाइन आप के बारे में जाना और आब हम तीसरा बात करेंगे कंक्रीट ब्लाग की मुटाई थिकनेस आफ कंक्रीट ब्लाग तीसरा हमारा टॉपिक है किसका डीजाइन और foundation के बारे में जान नहीं तिसरा हमारा concrete block की मुटाई thickness अब concrete block क्या होता है तो t बराबरे under root 3 p j square upon m होता है तो जहाँ t क्या होता है concrete block की मुटाई meter में और p होता है मिर्दा की सुरचित धारण छमता 10 प्रती meter square में या फिर kg प्रती meter square में और m होता है भंजग मापक माडूलस आफ रप्टर इसका होता है 10 प्रती meter square में इसका मांच ठूना concrete के लिए 1.55 kg प्रती mm square kg प्रती meter square और cement concrete के लिए 1.4.8 के लिए 2.45 kg प्रती meter square लिया जाता है तो दोस्तों आज step chapter में हमने दो टापिक जाना पहले खसके दान निव बजाना फिर खसके दान निव के बारे में उसका design करना जाना डिजाइन के अंतरगत हमने क्या जाना जाना जोनियों की चोड़ाई वीड ताप foundation जाना फिर उसके बाद डब ताप foundation जाना फिर और प्रेट ब्लाग की मुटाइज थीकनिस सब कंप्रेट ब्लाग से जाना है, तो यहाँ लेक्चर यहीं समाप्थ होता है, यदि यहाँ लेक्चर आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दिए, सस्क्राइब कर दिए और बिल आइकन के आल पर क्लिक कर दिए और दोस्तों में भ झाल